Well, hello guys and welcome back to IBTS and also welcome back to this lecture series of polity. आज हम अपने Preamble का दूसरा कीवर्ड जानेंगे और उसके बारे में समझेंगे। बिना किसी देर के शुरू करते हैं हमारा दूसरा keyword which is socialist which is socialist. अब देखिए हमारा जो Preamble है वो सिर्फ एक बार अमेंड हुआ है, वो हुआ है हमारी 42nd amendment से, 42nd amendment से। ये आई थी 1976 में। ये जो हमारी 42nd amendment थी इसमें हमने बात की, हमने तीन जो वर्ड्स थे उनको इंट्रोड्यूस किया Preamble में, एक Socialist, एक सेक्युलर और एक इंटेग्रिटी। इन तीन वर्ड्स को हमने अपने Preamble में इंट्रोड्यूस किया। अब एक्चुअली Socialist, सेक्युलर और इंटेग्रिटी, इन तीनों वर्ड्स का कहीं ना कहीं डायरेक्टली और इनडायरेक्टली ऑलरेडी हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में और हमारे Preamble जो है उसमें इसका मीनिंग ऑलरेडी छुपा हुआ था। तो फिर भी हमने इसको अडॉप्ट क्यों किया? अगर इसका सिंपल सीधा एक टुक दो टुक जवाब दूं तो इसका मतलब यह है कि उस टाइम पे जो आपकी इंदिरा गांधी की सरकार थी, एक it was a mere political stunt, सिर्फ एक पॉलिटिकल स्टंट की वजह से जो Preamble में उस टाइम पे चेंज किया गया कि आपका ये तीन वर्ड्स को हम ऐड करते हैं, सेक्युलर बनाएंगे, सोशलिज्म की तरफ जाएंगे और इंटेग्रिटी और यूनिटी, इंटेग्रिटी पे ध्यान रखेंगे। इंटेग्रिटी को यूनिटी के साथ जोड़ा गया था, आने वाली वीडियोस में हम उसको देख लेंगे। अब इसमें एक बात जो है हमारे समझने वाली वो ये है कि ऑलरेडी Preamble में सोशलिज्म के बारे में दिया हुआ था, इक्वालिटी की बात करता है सोशलिज्म। सोशलिज्म का एक्चुअली मीनिंग ये होता है कि इक्वल डिस्ट्रीब्यूशन की बात करता है, इक्वल डिस्ट्रीब्यूशन यानी जो आपकी सरकार है उसका काम यह है कि जो सिटीजन्स हैं उन सबके पास इक्वल डिस्ट्रीब्यूशन हो, सबके पास अगर दस रुपए हैं तो सबके पास फिर दस रुपए होंगे, इस तरह के इक्वल डिस्ट्रीब्यूशन की बात सोशलिज्म करता है। लेकिन हुआ क्या कि आपका ये तो ऑलरेडी Preamble में है, यदि मैं आपको स्क्रीन पे दिखाऊं तो आप देखेंगे इक्वालिटी की बात हम कर रहे हैं, जिसमें Preamble में हम इक्वालिटी की बात कर रहे हैं, अगर आप स्क्रीन पे देख पा रहे हैं तो अगर हम पहले से ये कर रहे हैं तो फिर ऐसा लिखने की जरूरत थी नहीं, बट फिर भी हुआ। इसके साथ साथ एक और चीज कि 1955 में, ये पहले बार Question आ चुका है, 1955 में जो कांग्रेस थी उस टाइम पे पावर में थी, तो अवधि सेशन था उनका, वहां पे उन्होंने क्या किया, एक रेजोल्यूशन निकाला और वहां पे उन्होंने बोला कि हम एक सोशलिस्टिक फॉर्म ऑफ सोसाइटी जो है उसके लिए हम इसको रेजोल्यूशन निकाल रहे हैं और हम हमें इंडिया में एक सोशलिस्टिक फॉर्म ऑफ सोसाइटी चाहिए जहां पे इक्वल डिस्ट्रीब्यूशन की बात हो, इस तरह की कहीं ना कहीं हमें सोसाइटी चाहिए। अब सोशलिज्म जो है या फिर Socialist वर्ड जो है उसका ऑलमोस्ट एकदम उल्टा जो है वो वर्ड होता है कम्युनिस्ट।
क्या होता है? कम्युनिस्ट। और एक और वर्ड अगर मैं आपको साथ साथ बता दूं तो आपको कंसेप्चुअल क्लैरिटी और ज्यादा हो जाएगी। एक वर्ड होता है कैपिटलिस्ट, कम्युनिस्ट, Socialist. इन तीनों वर्ड्स को एक बार देख लेते हैं। जो सोशलिज्म है वहां पे गवर्नमेंट प्लस प्राइवेट दोनों एग्जिस्ट कर सकती हैं, दोनों एंटिटीज, यानी सरकार भी होगी और कुछ ना कुछ प्राइवेट फर्म्स भी होंगी, जैसा आज इंडिया में होता है। अगर सरकार के पास रेलवेज की मोनोपोली है तो कहीं ना कहीं अंबानी और अडानी की भी बात होती है जो कि प्राइवेट एंटिटीज हैं, तो इसलिए इंडिया इंडिया में सोशलिज्म फॉर्म की हम गवर्नमेंट चाहते हैं। प्लस कम्युनिस्ट में क्या होता है कि सब कुछ स्टेट कंट्रोल्ड होता है, स्टेट ही सब कुछ कंट्रोल करेगी, यानी जो सुई है, सुई से लेके जहाज तक सब कुछ सरकार खुद बनाएगी। तो यहाँ पे क्या होता है कि सरकार के पास सब कुछ सरकार ओन भी करती है प्लस कंट्रोल भी करती है। इसी चीज को अगर हम यहाँ देखें, सोशलिज्म में देखें, तो हम यहाँ पे ओन करने की बात नहीं कर सकते क्योंकि सरकार डिस्ट्रीब्यूशन की बात करती है, सरकार डिस्ट्रीब्यूशन की बात करती है। हाँ, सरकार कंट्रोल जरूर कर सकती है बट डिस्ट्रीब्यूशन सब में बराबर होना चाहिए। तो यहाँ पे इन दोनों में तो ये डिफरेंस है। और कैपिटलिस्ट जो है ये तो आपकी सीधी सीधी क्या है कि जो मार्केट में आपकी कंपनीज हैं टोटली प्राइवेट की प्राइवेट जो एंटिटीज हैं उन्हीं के बेस पे जो है आपका देश रन होता है, उसमें कैपिटलिस्ट कंट्रीज। इसका एक एग्जांपल अगर मैं आपको दूं तो सिंगापुर इसका एक एग्जांपल हो सकता है। इसमें क्या होता है कि जो आपकी कैपिटलिस्ट यानी प्राइवेट ट्रेड सबसे ज्यादा इसमें मैटर करता है, तो ये है। अब इंडिया का क्या है कि इंडिया ने जो आपका सोशलिज्म है उसने डेमोक्रेटिक फॉर्म ऑफ सोशलिज्म की हम बात करते हैं, डेमोक्रेटिक फॉर्म ऑफ सोशलिज्म, जिसका मतलब ये है कि कि हमारे पास गवर्नमेंट प्लस प्राइवेट दोनों एंटिटीज जो हैं वो काम करेंगी। और ये एक्चुअली बहुत अच्छा है क्योंकि यदि सब कुछ गवर्नमेंट कंट्रोल करेगी तो इक्वालिटी की बात कहाँ जाएगी जो कि ऑलरेडी Preamble में लिखी हुई है। प्लस जो आपका प्राइवेट एंटिटीज हैं, अगर उनको आप फॉर्मेशन करने की, जो आप प्राइवेट कंपनीज हैं उनको आप चलने की बात नहीं करेंगे, उनको आप आ, उनको आप प्रमोट नहीं करेंगे, तो फिर उसके उस हिसाब से तो फिर आपका एक तो देश पिछड़ जाएगा, प्लस ग्लोबलाइजेशन टाइम पे अगर प्राइवेट कंपनीज जो है आपके पास नहीं होंगी तो आप उन एरियाज में नहीं पहुंच सकते जहां पे जहां पे इन्वेस्टमेंट ज्यादा है। इसीलिए गवर्नमेंट और प्राइवेट का दोनों का जो मेल है वो हमारा डेमोक्रेटिक फॉर्म ऑफ सोशलिज्म जो है जिसको हम फॉलो करते हैं उसकी बात करता है। हमने कम्युनिस्टिक टाइप ऑफ सोशलिज्म को फॉलो नहीं किया जिसमें स्टेट ही सब कुछ ओन और कंट्रोल करता है। तो ये था आपका Socialist जो वर्ड है, कीवर्ड जो है हमारे Preamble में, उसका क्या मतलब है, जिसको हमने 42nd amendment से हमने उसको लेके आए थे। अगली वीडियो में हम इसके अगला कीवर्ड पढ़ेंगे, हम सेक्युलर वर्ड के बारे में जानेंगे, ठीक। हम सेक्युलर वर्ड के बारे में जानेंगे कि इसका एक्चुअल ट्रू मीनिंग इंडिया के सेंस में क्या है। आपको ये जान के हैरानी होगी कि सेक्युलर का जो हिंदी अर्थ है जो आपका धर्म निरपेक्षता है, सेकुलर को हिंदी में धर्म निरपेक्षता बोलते हैं, बट एक्चुअल में इंडियन ब्रांड ऑफ सेकुलरिज्म जो है वो धर्म निरपेक्षता नहीं है। वो कैसा है उसको हम अगली वीडियो में जानेंगे। तब तक के लिए इस वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को शेयर कीजिए और सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलना। तब तक के लिए अगली वीडियो में मिलते हैं, पढ़ते रहिए, धन्यवाद।
कोई भी सपना साकार करने के लिए सबसे जरूरी है सही कोच का होना। चुनिए IBTS इंस्टीट्यूट को और करें अपने HAS and ALLIED SERVICES का सपना साकार। Download the app now.